आपका फिर से एक बार प्रियंका के साथ प्रियंका के मन की बात में। इस बार आ, मेरी एक दोस्त ने मुझे फ़ोन किया। वो काफ़ी बहुत परेशान थी। वो नई नई जगह कहीं शिफ्ट हुई थी वहाँ शिफ्ट हुआ उसके बाद उसे बहुत अच्छा लगा वहाँ काफ़ी लोग थे बहुत अच्छी वहाँ पे लोगों के साथ उनकी बॉन्डिंग हो गई थी आना जाना खूब पार्टी करना खूब हो गया। और विद इन टू मंथ्स में वो काफ़ी परेशान हो गई। परेशान हो गई तो उसने फिर मुझसे बातों बातों में बताया कि ऐसे हुआ। मैंने बोला कि जो हुआ तुम्हारे साथ अच्छा तो नहीं हुआ, अब क्या हुआ वो मैं बताती हूँ। वो नई नई गई उस जगह पे और उसके बहुत सारे दोस्त बन गए। और उन दोस्तों से उसकी दोस्ती इतनी गहरी हो गई, इतनी जल्दी इतनी गहरी हो गई कि उसने उनसे अपनी सारी, जो भी बातें उसकी होती थी, घर की बातें, दोस्तों की बातें, अपने लाइफ की बातें, सारी बातें शेयर कर दी। अब वो जो लोग थे, कुछ लोग उनमें से उनसी बात का मजाक बनाने लगे उसके पीठ पीछे। और ये जो वो मजाक बनाते थे धीरे धीरे एक पर्सन से दूसरे पर्सन, तीसरे पर्सन से करके वापस उसके पास आने लगी। और वो बहुत दुखी हो गई जब उसे पता चला कि जिन लोगों को उन्होंने अपना, उसने अपना दोस्त माना था, उन लोगों ने उसकी ये बातें शेयर की दूसरों से और साथ ही शेयर ही नहीं किया, मजाक भी उड़ाने लगे। बहुत दुखी हुई, लेकिन अब किया क्या जा सकता था, उसने वो बातें तो बता दी। बाद में उसने धीरे धीरे उनसे डिस्टेंस मेंटेन कर लिया और अपने आप में कन्फाइंड रहने लगी। उसकी दोस्ती भी गई और साथ में आ, बहुत भरोसा टूटा, दुखी भी हुई, उसका टाइम वेस्ट गया उनके पीछे में। तो मुझे ऐसा लगता है कि बहुत बार ऐसा होता है कि कोई हमसे मिला और हमें लगा कि आ, ये तो मेरा बहुत अपना है, और बहुत इमोशनल ब्रेकडाउन के टाइम में हम उससे अपनी बातें शेयर कर जाते हैं, बहुत तरह की बातें होती हैं शेयर करके, और वो जो बंदा है वो रिलायबल नहीं है, वो आपकी बातों को बहुत जगह घुमा के बोल रहा है। और मुझ वो जब वो दूसरे को बता रहा है तो उस वो जो पर्सन है वो भी फिर दूसरे को बताएगा, क्योंकि ये चेन वो बना रहे हैं और वो वापस आप तक आके आपको परेशान कर रही है। तो किसी को अपनी बातें बताने के पहले ये ध्यान रख लें कि आपको अपना सीक्रेट किससे शेयर करना है और सीक्रेट क्यों शेयर करना है। मत कीजिए अपने सीक्रेट को अन्यथा लोगों के साथ, अपने परिवार की बातों को दूसरे के साथ शेयर मत कीजिए। हो सकता है कि उस टाइम में वो आपको कंसोल कर रहा है, लेकिन बाद में वो पीठ पीछे आपका मजाक ही उड़ाएंगे। तो कभी भी अपनी वीकनेस को लोगों के साथ शेयर मत कीजिए, अपने फैमिली की बातों को लोगों के साथ शेयर मत कीजिए। अगर आपको बहुत परेशान है तो आप डायरी लिखिए। डायरी लिख के वो डायरी आपकी बिल्कुल अपनी है, वो आपकी बातों को जब आप उस मोमेंट में हो सकता है आप गुस्से में हो, आपके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें आ रही हों, तो आप दूसरे से जब वो बातें करेंगे तो बहुत कुछ एक्स्ट्रा बोल जाएंगे। और जब डायरी में लिखेंगे तो उस समय लिख के आपका मन हल्का होगा, और एक दिन दो दिन के बाद जब उसको आप पढ़ेंगे वापस से उस डायरी को, तो आपको समझ में आएगा कि आपकी गलती कहाँ थी इसमें? और आप उस समय, उस मोमेंट को सुधारने के लिए क्या कर सकते थे? तो दूसरों से बातें शेयर करने से बचें इंजॉय करें लाइफ, मस्त रहें। मिलते हैं फिर से एक बार प्रियंका के साथ, प्रियंका के मन की बात में।